नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है Teachers Club. दोस्तों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना और महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के आप अध्यापकों के बीच में हाजिर हूँ। मैंने अपने विद्यालय पे जो टीचर मॉड्यूल था उसमें जो टीचर अवेलेबल थे उन सारे के सारे टीचरों का डिटेल कंप्लीट कर लिया था। फिर भी बीआरसी के माध्यम से जो सूची आई है, जिन विद्यालयों के टीचर मॉड्यूल इनकम्प्लीट हैं उसमें मेरे भी विद्यालय का नाम है। दोस्तों, आप वो गलती भूल के ना करें जो मैंने की है। मैंने जल्दी काम करने के बाद भी आ, मैं उस सूची पे आ गया जिस पे लापरवाह लोगों का नाम रहता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि टीचर जो मॉड्यूल है उसको कंप्लीट करने के बाद आपको करना क्या है। सबसे पहले हम लोग यू डाइस पोर्टल के टीचर मॉड्यूल सेक्शन पे जा करके लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करके मिलते हैं इसी विंडो पर। तो दोस्तों, हमने लॉगिन कर लिया है अपना टीचर मॉड्यूल। इसके बाद हम लोग यहाँ पर स्क्रीन पर हमें ऑप्शन दिख रहा है click here to open teacher DCF to fill the data. हमने इसे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हमारे विद्यालय का डाटा ओपन हो गया। यहाँ पर बता रहा है कि आपके विद्यालय में दो टीचिंग स्टाफ है और आपका जो इनकम्प्लीट है वो जीरो है, आपने सभी कंप्लीट कर दिया है, फिर भी मेरा नाम लिस्ट में क्यों आ गया है। तो आपको बताना चाहते हैं कि सब कुछ कंप्लीट करने के बाद भी हमारे विद्यालय की तरफ से एक गलती की गई थी। गलती वो है कि यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे लिखा हुआ है data entry is currently active. इसका मतलब क्या है कि अभी भी हम चाहें तो अपने अध्यापकों के डाटा पे सुधार कर सकते हैं। तो जब दोस्तों हमने अपने अध्यापकों का डाटा पूर्ण रूप से सही कर लिया है तब अब हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं रह गई है। आप यहाँ पर साइड पे एक ऑप्शन देखें कि लिखा हुआ है overall status not marked complete, मतलब हमने काम तो कंप्लीट कर लिया है लेकिन अभी हमने इस बटन को सबमिट नहीं किया है। जब तक हम इस बटन को सबमिट नहीं करेंगे हमारे सक्षम अधिकारियों को यही दिखेगा कि अभी हमने स्कूल में टीचर प्रोफाइल मॉड्यूल को कंप्लीट नहीं किया है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम click here to mark complete करेंगे। आइए दोस्तों, यहाँ पर हमने क्लिक किया click here to mark complete पर। अब इस तरीके की विंडो हमारे सामने आ गई है। उसने बताया है कि आपके यहाँ दो टीचर हैं, non regular teaching staff zero है। इसके बाद आप यहाँ पर अगर कुछ रिमार्क देना चाहें तो रिमार्क दे दें। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि माई वर्क कंप्लीटेड P L E T E D, my work completed. इसके बाद I hereby declare and certified the following point, मतलब यहाँ पर आप ये सर्टिफाइड कर रहे हैं कि हमने एक एक बिंदु को भली भांति देख लिया है और सारे बिंदु पूरी तरीके से कंप्लीट है। इसके बाद अपडेट स्टेटस पर क्लिक किया, हमारे सामने एक विंडो आ रही है कि are you sure to update the status. अगर हमने कंफर्म कर दिया तो हम टीचर मॉड्यूल में कोई भी चेंजमेंट नहीं कर पाएंगे, तो हमने यहाँ कंफर्म कर दिया। अब यहाँ पर लिख रहा है some required fields are missing. क्या है, मतलब ये कहना चाह रहा है कि आप जो रिमार्क दें वो मिनिमम 20 करेक्टर का होना चाहिए। तो my work completed for teachers, teachers module, हमने थोड़ा सा इसे बड़ा किया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि अपडेट स्टेटस करेंगे, कंफर्म करेंगे और देखिए स्क्रीन पर ग्रीन से लिख करके आ गया है कि स्कूल स्टेटस अपडेट सक्सेसफुली। और जहां पर हमारा आया था, आ रहा था कि मार्क एज कंप्लीटेड, वहां पर लिख करके आ रहा है मार्क्ड कंप्लीटेड। इसका मतलब यह है कि आपने अपने विद्यालय के टीचर प्रोफाइल को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है। तो उम्मीद है कि जब आप टीचर प्रोफाइल को कंप्लीट करेंगे तो ये स्टेप करना नहीं भूलेंगे। जल्द ही एक नए वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। मैं आपका दोस्त और होस्ट टेक्निकल वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Teachers Club पे जुड़े रहे। जय हिंद, जय भारत।